पेड़ हमारे मित्र, ज्ञानवर्धक कहानी। प्रतिध्वनि, वृक्ष पर्यावरण के रखवाले हैं। एक दिन शाम को अनुज माँ के साथ पार्क में खेलने गया। उसने देखा कि वहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठे होकर तरह-तरह के पौधे लगा रहे हैं। उसने माँ से पूछा, ये सब पौधे क्यों लगा रहे हैं? माँ ने उसे समझाया कि ये पौधे बड़े होकर पेड़ बन जाएँगे। पेड़ों के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ये ऑक्सीजन हमें पेड़ पौधों से ही मिलती है। सांस लेते समय हम जो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, पौधे उसका उपयोग अपना भोजन बनाने में कर लेते हैं और बदले में हमें ऑक्सीजन देते हैं। इसका सीधा अर्थ है कि पेड़ पौधों के कारण ही हम जीवित हैं। पेड़ों से हमें फल, फूल, अनाज, दवाइयां आदि मिलती हैं। पेड़ों से प्राप्त लकड़ी का प्रयोग हम घर बनाने एवं ईंधन के रूप में जलाने के लिए करते हैं। पेड़ वर्षा में भी सहायक होते हैं। पेड़ों की जड़ें मिट्टी को मजबूती से जकड़े रखती हैं। यही कारण है कि बाढ़ के समय उपजाऊ मिट्टी पानी के साथ बहने नहीं पाती है। गाड़ियों व कारखानों की चिमनियों से निकलने वाले धुएँ के कारण वायु प्रदूषित होती रहती है। पेड़ पौधे इस प्रदूषित वायु को स्वच्छ बनाते हैं। इस प्रकार पेड़ पौधे हमारे पर्यावरण के सच्चे रखवाले हैं। पेड़ों की शाखाओं पर बहुत सारे पशु पक्षी रहते हैं। पेड़ों की घनी ठंडी छाया में यात्री थकान मिटाते हैं। पेड़ पौधों के इतने सारे महत्व को सुनकर अनुज ने माँ से कहा, माँ, मुझे भी पौधे लगाने हैं। माँ ने कहा, क्यों नहीं, कल हम Nursery पौधा घर से पौधे लेकर आएँगे और अपने घर के आसपास लगाएँगे। जीवन मूल्य, पेड़ पौधों को नुकसान नहीं पहुंचाना।